हेलो स्टूडेंट, आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल Gopal Gorain में स्वागत है। आज हम लोग J C E R T class seven के चैप्टर फोर अपशिष्ट जल कारण व निपटान के सभी प्रश्न उत्तरों का हल करेंगे। तो आए एक नंबर में देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नालियाँ डैश और डैश के द्वारा अवरुद्ध हो जाता है, तो डैश में लिखेंगे कचड़े अपशिष्ट। दो नंबर है घरों द्वारा निमुक्त किए जाने वाला अपशिष्ट जल डैश कहलाता है, डैश में लिखेंगे बहित मल। तीन नंबर में है बहित मल में जीवाणु डैश डैश रोग उत्पन्न करते हैं, तो डैश में लिखना है दुर्गंध संक्रामक। चार नंबर में है अपशिष्ट जल उपचार के सह उत्पाद डैश और डैश है, तो डैश में लिखेंगे आपंक और बायोगैस है। दो नंबर में है खंड अ में दिए गए शब्दों का मिलन खंड ब से कीजिए, तो हम यहाँ पर खंड अ का सीधे सीधे में उत्तर लिख दिए हैं। एक नंबर है अकार्बनिक अशुद्धियाँ, नाइट्रेट धातुएं, जीवाणु, हैजा टाइफाइड, पोषक तत्व फास्फोरस, कार्बनिक अशुद्धियाँ, मानव मल, यूरिया, मूत्र। तीन नंबर में है सही उत्तर के आगे सही का चिन्ह लगाए। एक नंबर है दूषित जल में ऑक्सीजन की मात्रा स्वच्छ जल की अपेक्षा, यहाँ पर विकल्प है अधिक होती है, दुगुनी होती है, कम होती है, बराबर होती है, तो इसका उत्तर होगा कम होती है। दो नंबर में है वर्मी कंपोस्ट तैयार होता है, विकल्प है जीवाणु से, विषाणु से, दीमक से, केचुआ से, तो इसका उत्तर होगा केचुआ से। तीन नंबर में है जैव अनिम्नीकृत कचरा का उदाहरण है, विकल्प है फलों के छिलके, मलमूत्र, पौधों के अवशेष, पोलोथीन की थैलियाँ, तो इसका उत्तर होगा पोलोथीन की थैलियाँ। चार नंबर है दूषित जल जनित रोग है, विकल्प है रेबीज, डेंगू, रक्त अल्पता, हैजा, तो इसका उत्तर होगा हैजा। चार नंबर, पाँच नंबर में है निम्नलिखित में कौन सा दूषित जल का उपचार का उत्पाद है, विकल्प है बायोगैस, स्लज कीचड़, बायोगैस एवं स्लज जलवाहक, तो इसका सही उत्तर होगा स्लज कीचड़। छह नंबर में है मनुष्य के विभिन्न गतिविधियों द्वारा जल को दूषित करने के कारण कोई जल जनित बीमारियां फैलती है, निम्न में से कौन सी जल जनित बीमारी नहीं है, विकल्प है हैजा, टाइफाइड, दमा, पेचिश, तो इसका सही उत्तर होगा दमा। चार नंबर प्रश्न है जल जनित किन्हीं दो रोगों के नाम लिखिए, तो दो रोग जल जनित है मलेरिया और डेंगू। पाँच नंबर प्रश्न है दूषित जल क्या है, यह कहाँ कहाँ से निकलता है, तो इसका उत्तर होगा घर से निकलने वाले मलमूत्र इत्यादि अविकर पदार्थ जो कि अन्य साफ जल को प्रदूषित करते हैं दूषित जल कहलाता है। यह उद्योग, होटल, अस्पताल, घर, स्कूल इत्यादि जगह से निकलता है। छः नंबर प्रश्न है जैव निम्नीकृत कचरे के तीन उदाहरण बताइए, तो इसके उत्तर है जैव निम्नीकृत कचरे के तीन उदाहरण निम्नलिखित है, कंपोस्ट खाद, दो नंबर बायोगैस, तीन नंबर जलवाहक।
सात नंबर प्रश्न है, खुली नालियों के जाम होने का मुख्य कारण क्या है? उत्तर है, खुली नालियों के जाम होने के मुख्य कारण ठोस कचरा है, जैसे प्लास्टिक, कपड़ा इत्यादि। आठ नंबर प्रश्न है, शहरों में नगर निगम का कार्य बंद हो जाने पर क्या होगा? उत्तर है, शहरों में नगर निगम का कार्य बंद होने पर हर तरफ गंदगी फैल जाएगी, कचड़े असमान तरीके के होने से हर तरफ बीमारियां फैल जाएगी तथा नदियों का साफ एवं स्वच्छ जल गंदा होने लगेगा। नौ नंबर प्रश्न है, अशुद्ध जल को साफ करने वाले तीन पदार्थों का नाम लिखिए। तो इसके उत्तर है, अशुद्ध जल को साफ करने वाले तीन निम्नलिखित पदार्थ है, फिटकारी, सूती कपड़े, पानी को उबालकर। दस नंबर प्रश्न है, वर्षा के दिनों में आप पेयजल कहाँ से प्राप्त करते हैं तथा उसे कैसे शुद्ध करते हैं? उत्तर है, कुएं से, चापानल से, नगरीय वाटर सप्लाई के से शुद्ध करने के लिए फिल्टर का उपयोग करते हैं अथवा उबालकर छानते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है, जल के दूषित होने में कौन से कारक जिम्मेवार है? उत्तर है, घरेलू मलजल, औद्योगिक अपशिष्ट, कीटनाशक तथा रासायनिक उर्वरक। बारह नंबर प्रश्न है, आप अपने घर तथा विद्यालय से निकलने वाले बहिर्मल का निपटान या उपयोग किस तरह से करेंगे? उत्तर होगा, घर या विद्यालय से बहिर्मल का उपयोग भूमिगत वाटर लेवल रिचार्ज के लिए करेंगे। तेरह नंबर प्रश्न, प्लास्टिक का उपयोग आज हर जगह खाद्य सामग्री कच्चा या पका रखने में किया जाता है। उपयोग के बाद इसका सही निपटान कैसे कर सकते हैं? प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाकर, प्लास्टिक के पुनर्चक्रण द्वारा। चौदह नंबर प्रश्न है, बहिर्मल का सही निपटान क्यों आवश्यक है? उत्तर होगा, क्योंकि इससे नदी और समुद्र का जल दूषित होता है तथा बीमारियां फैलती है। पंद्रह नंबर प्रश्न है, कीटनाशकों तथा उर्वरकों के बेतहाशा उपयोग से जल दूषित कैसे हो रहा है? खेतों से जल बहा बहकर नालों और जलाशयों में जाता है और जल दूषित होता है। सोलह नंबर प्रश्न, जैविक खाद किस तरह रासायनिक खाद से बेहतर है? इसका उत्तर होगा, जैविक खाद मिट्टी की संरचना में कोई परिवर्तन नहीं करता, इसलिए यह रासायनिक खाद से बेहतर है।